गुर्वान श्रूजंस, ग्लास टेंट में प्रिसरे चैप्टर में यह तीसरे चैप्टर चला है आपका, यह दूसरा है दूसरा चेप्टर में आपका जो टॉपिक चल रहा है टॉपिक का नाम है प्रतिवर्ति चाफ रेफ्लेक्स आर्च आज हम जानेंगे कि प्रतिवर्ति चाफ रेफ्लेक्स आर्च क्या होता है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप आने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने बेल आइकन को दबाएं ताकि आपके वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके तो जानते हैं कि प्रतिवर्ती चाप क्या होता है प्रतिवर्ति क्रिया के आवेग प्रतिवर्ति क्रिया के आवेग के संबेदी अंग से कारेकारी अंग तक पहुचने के मारक को प्रतिवर्ति चाप कहते हैं प्रतिवर्ति क्रिया के तो कि जैसे जितनी भी क्रिया है जैसे मानलो कोई वर्ष्ट की गरम वर्ष्ट हम लोग छूलें या ठंडी वर्ष्ट को लगा दे आंखों पर लगा दे तो यह सब कैसी क्रिया होती है प्रतिवर्ति क्रिया के आवेग के संबेदी अंग से मतलब जैसे माल लेते हैं कि हमने किसी गरम वस्त को छू लिया तो छूने के बाद क्या होता है कि जो प्रतिवर्ति क्रिया के आवेग संबेदी अंग में प्रोड़ा प्रतिवर्तिचाप मतलब देखते हैं जैसे गर्म वस्त को छुआ गर्म वस्त को छुने पर क्या होता है गर्म वस्त को छुने पर कौन छुता है हमारा हाथ छुता है ठीक हाथ तो यह हाथ जो है यह हाथ क्या हो गया हमारा यह हाथ क्या हो गया यह हो गया हमारा समवेदी अंग सम्वेदी अंग हो गया तो हमारा हाथ कौन हो गया सम्वेदी अंग अब देखिए इस सम्वेदी अंग से क्योंकि ये प्रतिवर्ति क्रिया है तो प्रतिवर्ति क्रिया हमारे सीधे मेरुरज को जाएगी तो ये सम्वेदी अंग से कहा चला गया इस संबेदना कहा चली गई तंदिका द्वारा मेरुरजु में चली आती है मेरुरजु में चली आती है और मेरुरजु जो है हमारे कारेकारी वर्ष्ट कारेकारी अंग जो हमारे कारेकारी अंग है कारेकारी अंग कौन सा है कारेकारी अंग कारिकारी अंग मतलब कौन सा हाथ की पेसियां हाथ की पेसियों हाथ की पेसियों को सोचना भेजता है और हाथ की जो पेसियां है वो अपने काम करके हाथ को तुरंट पीछे खेच लेते हैं तो इस प्रकार से यह जो मार्ग है यह पूरा जो एक मार्ग है इसम्मार को कहते हैं प्रतिवर्ति चाप प्रतिवर्ति चाप देखिए यही लिखा हुआ है कि प्रतिवर्ति क्रिया के आवेग संबेदी अंग कौन सा हो गया हमारा हाथ कि किसी गर्म वर्ष्ट को छूर है तो जो गर्म चीज है वो हमारे हाथ के लिए क्या हो गई संबेदना हो गई तो जो आवेग आए तो संबेदी अंग से कारेकारी अंग ठीक संबेदी अंग से पहले मिर्रज में चले गए और मिर्रज से तुरंद प्रतिवर्ति क्रिया का आदेश आया और वहां से तुरंद सूचना कारेकारी अंग यहीं यहां पर लिखावा है कि इसके निम्लिखित अंग होते हैं, तो सबसे पहले ग्राही अंग, देखे, जो हाथ है, यह कौन सा अंग हो ग्या ग्राही अंग, मतलब संबेदिया मतलब ग्राही अंग, क्योंकि संबेदना कौन ग्राही अंग कर रहा है, संबेदना किसके द् दोसरा क्या हो गया पंज़योंकी से अनु रहे नोन सोचना को आगे вेजने के लिए मतलब यहां पर यह सोचना को मेरुज तक भेजेंगे चालक निवरान तथा चालक तंद्रिका फिर जो मेरुज से जब वापस सोचना आएगी तो किसके द्वारा आएगी चालक निवरान या चालक तंद्रिका के द्वारा आएगी क्योंकि मेरुज सोचना भेजेगी कि अपने हाथ को पीछे खीचना है तो वही है कि चालक नीवरान तथा चालक तंद्रीका के द्वारा सोचना आएगी और फिर क्या हुआ जो कारे-कारी अंग है मतलब झाल जो जरा दो